बॉलिवुड ने पिछले दो सालों में कई फिल्मी हस्तियों को खो दिया अब बॉलिवुड से जुड़े एक और आर्ट डारेक्टर का निधन हो गया है जिहां इन आर्ट डारेक्टर का नाम नितिन दिसाई है जिन्होंने जोधा अकबर का सेट डिजाइन किया था नितिन दिसाई को चार नेशनल फिल्म आवार्ड भी मिल चुके हैं आपको बताते हैं जाने माने आर्ट डारेक्टर नितिन दिसाई ने बुदवार को अपनी जान ले ली उनकी उम्र 58 साल थी उन्होंने मुंबई के नजदी की करजत में अपने एंडी स्टूडियो में फांसी के बाद खुद की जान ली है आपको बताते हैं नितिन दिसाई ने हम दिल दे चुके सनम लगान देवदाज जोदा अकबर और प्रेम रतन धन पायो जैसी फिल्मों का सेट डिजाइन किया था उन्हें चार बार बेस्ट आर्ट डारेक्शन कर राश्ट्रे फिल्म अवार्ड मिला था आपको ये भी बता दें कि मई में के एर्विडाइजिंग एजनसी ने देसाई पर 51 लाक रुपे की धोका धड़ी का एलिगेशन भी लगाया था एजनसी ने कहा था कि तीन महीने तक काम करवाने के बावजूद देसाई ने पैसा नहीं दिया अलाकि नितिन देसाई ने इन एलिगेशन पर कहा था कि एजनसी पहले भी उन पर इस तरह के एलिगेशन लगा चुकी है फिलाल वहां कि लोकल पुलिस ओफिशल इस पूरे इंसिडेंट की जांच कर रहे हैं इसके बाद ही पता चल पाएगा कि आखिर उनका ऐसा कदम उठाने की असली वज़ा क्या थी आपको बता दे कि नितिन देसाई ने कला निर्देशन यानि की आर्ट डिरेक्शन जैसे अलग फिल्ड में बहुत ज़्यादा काम किया था नितिन देसाई ने पिछले 30 सालों में कई फिल्मों का आर्ट डिरेक्शन किया है नरेंदर मोदी से लेकर महराष्ट के सबी राजनिताओं से नितिन देसाई के अच्छे रिलेशन थे नितिन देसाई इंडस्टी में एक बड़ा नाम थे नितिन देसाई ने अपने करियर की शुरुवात असी के दशक में गी थी नितिन देसाई को असली ब्रेक जो मिला था वो था 1942 में अल लव स्टोरी से बाद ने उन्होंने कई पॉपिलर डारेक्टर्स के साथ काम भी किया फिलाल उनके इस तरह से जाने से इंडस्ट्री में तो काफी दुख है तमाम इंडस्ट्री से जुड़े लोग उनको श्रधानजुली दे रहे हैं फिलाल आप क्या कहना चाहेंगे इस पर हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें